नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। इस दिन लगेगा सीएम नीतीश का जनता दरबार। बिहार के दस हजार नवनियुक्त शिक्षकों को इस दिन मिलेगी सैलरी। Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर नीतीश सरकार उठाने जा रही ये कदम। टीचर बहाली समेत इन परीक्षाओं को लेकर भी सामने आया डेट। सीरीज जीतने के बाद सूर्य कुमार यादव ने खिलाड़ियों को लेकर दिया बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार के दस हजार नवनियुक्त शिक्षकों को इस दिन मिलेगी सैलरी। बीते दिन शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि राज्य के दस हजार नवनियुक्त शिक्षकों के खाते में नवंबर माह की सैलरी आज यानी कि 2 दिसंबर को पहुंच जाएगी। उन्होंने कहा कि जिन शिक्षकों का प्राण नंबर जनरेट हो गया है उन्हें उनके खाते में नवंबर माह की राशि 2 दिसंबर को भेज दी जाएगी, चाहे उन शिक्षकों के द्वारा इंडक्शन प्रोग्राम में केवल 10 दिन ही क्यों न हिस्सा लिया हो। ज्वाइनिंग के बाद उन्हें राशि दे दी जाएगी। वहीं इसके अलावा वैसे शिक्षक जिनका प्राण नंबर जनरेट नहीं हुआ है उन्हें उनकी राशि जनवरी माह में दी जाएगी। इन सबके अलावा के के पाठक के द्वारा शिक्षकों से यह कहा गया कि आपको अभी आपकी मेहनत के पैसे मिलेंगे और कागजात का सत्यापन चलता रहेगा। Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर नीतीश सरकार उठाने जा रही ये कदम। बिहार के दूसरे एम्स के लिए जिसका निर्माण दरभंगा में होने वाला है, उसको लेकर राज्य सरकार की ओर से छत्तीस दशमलव दो सात एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया जाना है। हालांकि जमीन अधिग्रहण का प्रस्ताव पूर्व में स्वीकृत हो चुका है। ऐसे में अब सरकार की ओर से इस मद में राशि जारी करने की स्वीकृति दी गई है। बता दें कि इससे पहले Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर एक सौ पचास एकड़ जमीन अधिग्रहण किया जा चुका है। मालूम हो कि जमीन अधिग्रहण के लिए वर्ष दो हजार बाईस तेईस में कुल चौदह करोड़ छब्बीस लाख तैंतीस हजार की प्रशासनिक स्वीकृति दी गई है। इसके आलोक में वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में जमीन अधिग्रहण के लिए दस दशमलव शून्य नौ करोड़ खर्च की स्वीकृति दी गई है। बता दें कि राज्य में एम्स की स्थापना को लेकर नवंबर दो हजार इक्कीस में राज्य मंत्रिमंडल के द्वारा प्रस्ताव स्वीकृत किया गया था। विशेष विद्यालयों में सात हजार दो सौ उन्यासी पदों पर बहाल होंगे अध्यापक। शिक्षक नियुक्ति के तीसरे चरण के तहत विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए सात हजार दो सौ उन्यासी पदों पर बहाली होगी। बता दें कि इसके तहत विशेष विद्यालय अध्यापक के कक्षा एक से पाँच के लिए पाँच हजार पाँच सौ चौंतीस और छठी से आठवीं के लिए एक हजार सात सौ पैंतालीस पद सृजित किए गए हैं। इसके अलावा बिहार विशेष विद्यालय अध्यापक पात्रता परीक्षा दो हजार तेईस का आयोजन होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया आज यानी कि दो दिसंबर से शुरू होगी। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख बाईस दिसंबर तक निर्धारित की गई है। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार आवेदन करने के लिए H T T P S colon slash slash B S E B S T E T dot com slash पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन के लिए न्यूनतम उम्र सीमा के लिए कट ऑफ तिथि एक अगस्त दो हज़ार तेईस रखी गई है, जिसके तहत एक अगस्त को आवेदकों की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष होनी चाहिए।
इस दिन लगेगा सीएम नीतीश का जनता दरबार। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar के तबीयत में सुधार आ गया है। ऐसे में अब एक बार फिर से जनता दरबार की शुरुआत होने वाली है। बता दें, कैबिनेट विभाग के द्वारा जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार मुख्यमंत्री Nitish kumar का जनता दरबार 4 दिसंबर को आयोजित किया जाएगा। इस बारे में विभाग के अपर सचिव के द्वारा राज्य के सभी जिलाधिकारियों को पत्र भेजकर जानकारी दे दी गई है, जिसके अनुसार चार दिसंबर को महीने के पहले सोमवार के लिए निर्धारित विभागों और विषयों से संबंधित मामले से जुड़ी समस्याओं को सुनेंगे। मालूम हो कि मुख्यमंत्री Nitish kumar का तबीयत राजगीर महोत्सव के समय खराब हो गया था, जिस वजह से वह कार्यक्रम में भी शामिल नहीं हो पाए थे। पटना के Udyog Bhavan में लगी आग। बिहार की राजधानी पटना में स्थित गांधी मैदान से सटे Udyog Bhavan में आज अहले सुबह चार से पाँच बजे के करीब आग लग गई, जिसके बाद जब स्थानीय लोगों के द्वारा धुआं निकलते देखा गया तो इसकी सूचना दमकल विभाग को दी गई। सूचना मिलते ही दमकल विभाग की गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया गया। मिली जानकारी के अनुसार इस घटना में किसी तरह के जान माल का नुकसान नहीं हुआ है। ऐसे में यह राहत वाली खबर है। इस बारे में अग्निशमन विभाग के पदाधिकारी अजीत कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि आज सुबह चार से पाँच बजे के करीब इसकी सूचना मिली, जिसके बाद दमकल विभाग की टीम दो गाड़ियों के साथ Udyog Bhavan पहुंची। उस समय दफ्तर से धुआं निकल रहा था, वहीं अब सब कुछ कंट्रोल में है। उन्होंने कहा कि थर्ड फ्लोर के सर्वर रूम में नुकसान पहुंचा है। आग पर काबू पाने के लिए सचिवालय और कंकड़बाग से भी अग्निशमन की गाड़ियां मंगाई गई थी। यहां कुल छह गाड़ियां पहुंची थी। टीचर बहाली समेत इन परीक्षाओं को लेकर भी सामने आया डेट। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है कि हम हर साल 30 सितंबर को सीसीई पीटी और हर साल जनवरी के पहले सप्ताह में मेंस आयोजित करने की योजना बना रहे हैं। तो इंटीग्रेटेड उनहत्तरवीं सीसीई मेंस परीक्षा 3 से 7 जनवरी 2024 और सत्तरवीं सीसीई पीटी 30 सितंबर को आयोजित होने की संभावना है। टीआरई भी हर साल अगस्त के आखिरी सप्ताह में आयोजित होने की संभावना है। वहीं उनके द्वारा एक और ट्वीट कर कहा गया है कि अभ्यर्थियों को सपनों के सौदागरों से सावधान रहना चाहिए। परिणाम या अनुपूरक परिणाम केवल उतनी ही रिक्तियों के लिए हो सकते हैं जितने विभाग द्वारा प्रदान की गई है, न कि नियमों की गलत व्याख्या या कुछ इच्छाधारी सोच या कुछ शरारती अफवाहों या इन सभी पर आधारित किसी काल्पनिक आंकड़े पर। गया एयरपोर्ट से थाईलैंड के लिए शुरू हुई विमान सेवा। बीते दिन शुक्रवार से गया एयरपोर्ट से थाईलैंड के लिए विमान सेवा की शुरुआत हो चुकी है। बता दें कि थाईलैंड से एक विमान विदेशी बौद्ध यात्रियों को लेकर गया एयरपोर्ट पहुंची, जहां सभी का स्वागत एयरपोर्ट अथॉरिटी के द्वारा वाटर कैनन से सैल्यूट कर दिया गया। मालूम हो कि गया एयरपोर्ट से थाईलैंड के अलावा म्यांमार, भूटान के विमानों के लिए भी उड़ान भरी जा रही है, जिससे कि बोधगया में पर्यटकों की भीड़ लगी है। कई देशों के बौद्ध श्रद्धालु बोधगया पहुंच रहे हैं। वहीं विमान सेवा को लेकर एयरपोर्ट के निदेशक अवधेश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि एयरपोर्ट पर थाई एयरवेज की सेवा शुरू होने से विदेश से यात्रियों के आवागमन के साथ पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा।
सीतामढ़ी में 6,423 लीटर शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन इससे जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर के द्वारा तस्करी के लिए और भी नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा। बता दें कि ताजा मामला सीतामढ़ी का है, जहां पुलिस के द्वारा कार्रवाई करते हुए सीतामढ़ी के रन्नी सैदपुर प्रखंड के महिंदवाड़ा में शराब की बड़ी खेप बरामद की गई है। दरअसल पुलिस के द्वारा कुल 6,423 लीटर शराब जब्त किया गया और साथ ही मौके से एक ट्रक व चार पिकअप वैन भी पकड़े गए। हालांकि इस दौरान तस्कर को भागने में सफलता मिल गई। सीएबी अध्यक्ष पर 8 करोड़ रुपए के गबन का आरोप। बिहार क्रिकेट संघ के पूर्व सचिव आदित्य वर्मा के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सीएबी के अध्यक्ष पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा गया है कि बीसीसीआई के द्वारा बिहार क्रिकेट एसोसिएशन को क्रिकेट के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 9 करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि दी गई थी, लेकिन आज तक एक बॉलिंग मशीन या एक प्रैक्टिस मैदान तक बिहार में खिलाड़ियों को नहीं मिल पाया। उन्होंने कहा कि बिहार क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष के द्वारा पैसे का बंदरबाट किया जा रहा है। अध्यक्ष राकेश तिवारी के द्वारा 8 करोड़ रुपए का गबन किया गया है। मालूम हो कि जब से राकेश कुमार तिवारी बिहार क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष बने हैं, तब से इन पर कई तरह के आरोप लग रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच महत्वपूर्ण बात यह है कि इन पैसों का खर्च उनके द्वारा कैसे किया गया है, उसकी कोई जानकारी नहीं है। शिक्षक भर्ती परीक्षा दूसरा चरण के लिए ई एडमिट कार्ड जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण में भाग लेने वाले हैं, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस परीक्षा के लिए ई एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। ऐसे में अभ्यर्थी विभाग की वेबसाइट पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले 25 केबी और 250 गुना 250 डायमेंशन का अद्यतन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपने डैशबोर्ड में लॉगिन करने के बाद अपलोड करेंगे। मालूम हो कि डाउनलोड किए गए ई एडमिट कार्ड में अभ्यर्थी को आवंटित परीक्षा केंद्र कोड के रूप में दर्ज होगा, जिसमें केंद्र कोड और जिले का नाम अंकित रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्र कोड की विस्तृत जानकारी 5 दिसंबर से उपलब्ध कराई जाएगी। Upendra Kushwaha ने के के पाठक को बताया सनकी अधिकारी। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा इन दिनों स्कूलों और शिक्षकों को लेकर जारी किए गए आदेश को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar से आरएलजेडी प्रमुख Upendra Kushwaha के द्वारा एक बड़ी मांग की गई है। बता दें कि Upendra Kushwaha के द्वारा अपने फेसबुक पर पोस्ट कर लिखा गया है कि माननीय मुख्यमंत्री श्री Nitish kumar जी, आपके एक सनकी अधिकारी के तुगलकी व मूर्खतापूर्ण फरमानों से शिक्षा व्यवस्था सुधरने की जगह और बिगड़ जाएगी। शिक्षक भी एक लोकतांत्रिक देश का नागरिक है, किसी तानाशाह का गुलाम नहीं। हम मानते हैं कि कुछ गलतियां उनसे भी होती होगी, लेकिन उन्हें गाली देने और उनके साथ गुलाम की तरह व्यवहार करने का अधिकार किसी अधिकारी को किसने दिया। श्रीमान से आग्रह है कि अविलंब हस्तक्षेप कर ऐसे सनकी अधिकारी पर अंकुश लगाएं और शिक्षा सुधार के लिए न्यायसंगत कदम उठाएं।
रविशंकर प्रसाद ने की प्रथम राष्ट्रपति के जन्म दिवस को राष्ट्रीय मेधा दिवस घोषित करने की मांग। बिहार के पटना साहिब से सांसद पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद के द्वारा केंद्रीय शिक्षा एवं कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को पत्र लिख देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जन्म दिवस को यादगार बनाने के लिए उस दिन को राष्ट्रीय मेधा दिवस घोषित करने की मांग की गई है। उन्होंने पत्र में लिखा है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा बिहार के छपरा जिले में एक साधारण परिवार में जन्म लेकर अपनी प्रखर प्रतिभा और संकल्प से देश के सर्वोच्च पद पर राष्ट्रपति के रूप में रहकर बारह वर्षों तक अद्वितीय नेतृत्व किया। उनका पूरा जीवन का निष्कर्ष प्रतिभा और मेधा है। उन्होंने अपने आचरण में सदैव गरिमामयी मर्यादा को महत्वपूर्ण स्थान दिया है। वे अजात शत्रु थे। उन्होंने कहा कि ऐसे महान देशभक्त, विलक्षण प्रतिभा के धनी महान नेता भारत रत्न, जिन्हें पूरा देश देश रत्न पुकारता है और देश में एक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के जन्मदिवस तीन दिसंबर को राष्ट्रीय मेधा दिवस घोषित करना एक बड़े सम्मान की बात होगी। आरजेडी सुप्रीमो के करीबी को पटना एचसी से बड़ा झटका, मॉल निर्माण पर लगाया रोक। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के करीबी कहे जाने वाले एक पार्टी नेता विनोद श्रीवास्तव के खिलाफ पटना हाईकोर्ट के न्यायाधीश संदीप कुमार की सिंगल बेंच के द्वारा वैशाली के अनवरपुर चौक पर के सिंहंद्र की जमीन पर बनाए जा रहे मॉल के निर्माण को लेकर आदित्य आलोक की याचिका पर सुनवाई की गई। बता दें कि इस दौरान कोर्ट के द्वारा इस मॉल के निर्माण पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दिया गया है और साथ ही वैशाली के डीएम से जनवरी के पहले हफ्ते में जवाब तलब किया गया है। बता दें कि याचिकाकर्ता के वकील की ओर से कोर्ट को बताया गया कि जिस जमीन पर मॉल का निर्माण कराया जा रहा है वह कैसरे हिंद की जमीन है। ऐसे में कैसरे हिंद की जमीन पर केवल सरकार का ही अधिकार हो सकता है, लिहाजा इस मॉल का निर्माण नियमों के खिलाफ है। याचिकाकर्ता की ओर से अपनी याचिका में आरोप लगाया गया है कि कैसरे हिंद की जमीन का कागज उन्होंने अपने नाम पर बनवा लिया है। सीरीज जीतने के बाद सूर्य कुमार यादव ने खिलाड़ियों को लेकर दिया बयान। बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के चौथे मुकाबले में भारतीय टीम के द्वारा 20 रनों से जीत हासिल कर तीन एक की अजय बढ़त बनाते हुए सीरीज अपने नाम कर लिया गया। वहीं अब इस जीत पर सीरीज के कप्तान सूर्य कुमार यादव के द्वारा मैच के बाद अपनी खुशी जाहिर की गई। उन्होंने कहा कि टॉस के अलावा सब कुछ हमारे हिसाब से हुआ। उन्होंने कहा कि जितना बड़ा उत्साहवर्धक एहसास हुआ, हमारी टीम के युवा खिलाड़ियों के द्वारा जिस तरह से अपना प्रदर्शन दिखाया गया वह देखकर काफी अच्छा लग रहा है। मैच में स्थिति की परवाह किए बिना सभी ने खुलकर खेला और मैंने भी उनसे यही कहा था कि निडर रहकर अपने खेल को आगे बढ़ाया जाए और उसके बाद हम देखेंगे कि आगे क्या होता है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार क्रिकेट संघ के अध्यक्ष राकेश तिवारी के ऊपर कितने करोड़ रुपए के गबन का आरोप लगा है? ऑप्शन ए सात करोड़ रुपए, ऑप्शन बी आठ करोड़ रुपए, ऑप्शन सी एक करोड़ रुपए, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी आठ करोड़ रुपए। अगला सवाल, देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए सात दिसंबर, ऑप्शन बी छह दिसंबर, ऑप्शन सी चार दिसंबर, ऑप्शन डी तीन दिसंबर।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी तीन दिसंबर। अगला सवाल, शिक्षक नियुक्ति के तीसरे चरण के तहत विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए कितने पदों पर बहाली होगी? ऑप्शन ए एक हजार सात सौ पैंतालीस पद, ऑप्शन बी सात हजार दो सौ उन्यासी पद, ऑप्शन सी सात हजार आठ सौ पद, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सात हजार दो सौ उन्यासी पद। अगला सवाल, सीएम नीतीश का जनता दरबार कब लगने वाला है? ऑप्शन ए तीन दिसंबर, ऑप्शन बी चार दिसंबर, ऑप्शन सी सात दिसंबर, ऑप्शन डी नौ दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चार दिसंबर। अगला सवाल, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के चौथे मुकाबले में भारतीय टीम ने कितने रनों से जीत हासिल की? ऑप्शन ए पचास, ऑप्शन बी चालीस, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी बीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बीस। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रमन कुमार यदुवंशी सिंह गौतम, मदन कुमार मोहित, मनीष कुमार, सुमन कुमार, ऋषिकेश शाह, अनुराग आनंद, सुबोध नौशद अंसारी, सुभाष प्रसाद, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, मोहम्मद शकील हुसैन, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में आपको किस भारतीय खिलाड़ी का प्रदर्शन सबसे अच्छा लगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।